Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं study iq और मैं हूं varun jauhari। हमने आपको पहले बहुत सारी ऐसी कई कहानियां सुनाई हैं जिसमें हमारे जो एजेंसीज के जाबाज ऑफिसर्स हैं उन्होंने देश के बाहर रहते हुए, अलग-अलग देशों में रहते हुए भारत के लिए जासूसी की, अपनी जान पर खेलकर खुफिया इन्फॉर्मेशन भारत तक पहुंचाई। लेकिन आज हम कहानी एक सुनाने वाले हैं ऐसे गद्दार ऑफिसर की, एक ऐसे देशद्रोही ऑफिसर की जिसने भारत का होने के बाद, भारत में ही रहने के बाद, सुख सुविधाओं पर यहाँ पे पलने के बाद देश के साथ ही गद्दारी की, देशद्रोही बन गया और सारी खुफिया इन्फॉर्मेशन जो थी भारत की, जो इंटेल्स थे, वो बाहर देशों तक पहुंचाता रहा। ये वो धोखा है पूरे आर एन डब्ल्यू के इतिहास का जिसे एजेंसी शायद ही कभी भूल पाए। कैसे raw ने इस ऑफिसर को, इस घर के भेदी के बारे में पता लगाया, कैसे ये जो ऑफिसर था ये अमेरिका की जो यूएस की जो सीक्रेट एजेंसी है, जो खुफिया एजेंसी है, cia, उसके संपर्क में आता है और उसके बाद इसके साथ अंत में इसके क्या हुआ, इसका एंड कैसे हुआ, कहाँ तक ये गया। तो आज ये पूरी कहानी आपको बताने वाले हैं। इस एपिसोड को अंत तक ज़रूर देखिएगा। शुरुआत करते हैं। इस कहानी की शुरुआत होती है नाइनटीन सेवेंटीज़ से, नाइनटीन सेवेंटी सेवेंटी वन में, जब भारत ने पाकिस्तान को बुरी तरह हराया था और उसके बाद बांग्लादेश का जन्म हुआ था जिस वॉर के बाद। इसी के बाद जो अमेरिका था, जो यूएस था, वो ये समझ चुका था कि भारत जो है वो आगे आने वाले दिनों में, आगे आने वाले सालों में एक बहुत बड़ी पावर बन सकता है, क्योंकि जिस तरह से हमने पाकिस्तान को यहाँ पे हराया था और एक देश को जन्म मिला था उससे, बांग्लादेश को, तो यूएस ये समझ रहा था कि यहाँ पे भारत आगे जाके एक बड़ी पावर बन सकता है दुनिया में। इसी समय से अमेरिका जो था वो भारत के अंदर अपने एजेंट्स, अपनी जो खुफिया एजेंसी उसकी CIA, उसके एजेंट्स बनाना चाहता था। वो लगातार ये चाहता था कि उसे भारत की जो खबरें हैं वो मिलती रहें। लेकिन यहीं अब साल 1971 के बाद जब इंदिरा गांधी की सरकार थी, इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, तो ये बताया जाता है कि इंदिरा गांधी के कैबिनेट के अंदर एक CIA एजेंट था, एक CIA का एजेंट कैबिनेट के अंदर था और वो मंत्री था, ये बताया जाता है। क्योंकि ये चीज़ें जब 71 के बाद बाहर आती हैं, इसके बारे में बात होती है, तो बहुत सारी इस पर चर्चाएं हुई। जो एजेंसीज थी भारत की वो अलर्ट पर आ गई और इसके साथ लोगों ने इसके ऊपर किताबें भी लिखी। जो raw के जो फॉर्मर ऑफिसर्स हैं उन्होंने आगे जाके अभी जो किताबें निकाली हैं उसमें इसका जिक्र भी है। साथ ही साथ उस समय जो अमेरिका के एक राइटर थे, एक अमेरिकन राइटर थे थॉमस पावर्स, उन्होंने अपनी एक किताब लिखी थी the man who kept secrets. ये उन्होंने लिखी थी जो रिचर्ड हेल्म्स थे CIA के चीफ, उनके ऊपर, उनके पूरे CIA के ऊपर। तो उस किताब के अंदर उन्होंने साफ तौर पर यह लिखा हुआ था, इस बात के बारे में जिक्र किया था कि इंदिरा गांधी की कैबिनेट के अंदर नाइनटीन सेवेंटीज़ के बाद, 71 के बाद एक CIA एजेंट काम कर रहा था जो कि भारत का ही एक मंत्री था। इस बारे, इस बात के बारे में उसमें भी बताया गया है। अब इसी के बाद यहाँ पर जो नवंबर 1979 में वॉशिंगटन पोस्ट ने, एक बहुत बड़ा अखबार है, वॉशिंगटन पोस्ट ने भी अपना एक आर्टिकल छापा और इस आर्टिकल में जो इसकी हेडलाइन दी गई थी वो थी report of high CIA tipsters states in India. इस पूरे आर्टिकल में इंदिरा गांधी की इसी कैबिनेट के बारे में, उसके अंदर CIA एजेंट के बारे में बात की गई थी और ये सवाल उठाया गया था कि आखिर वो एजेंट कौन है, CIA का वो एजेंट भारत के अंदर कौन है। तो लगातार ये जो चीज़ थी ये सबको पता था कि ये एक मंत्री है, लेकिन कभी भी इसका खुलासा नहीं हो पाया। यहाँ से 1998 आया। 1998 में जब भारत ने पोखरण में अपना ऑपरेशन शक्ति के तहत जो न्यूक्लियर टेस्ट किया, उसमें जब भारत को सफलता प्राप्त हुई, तो ये जो न्यूक्लियर टेस्ट था इसके बारे में बताते हैं कि अमेरिका को, यूएस को कानों कान खबर भी नहीं थी, उसको भनक भी नहीं लगी और हमने ये न्यूक्लियर टेस्ट सक्सेसफुली किया था। लेकिन यहाँ पे जब ये हमने किया तो ऐसा बताया जाता है कि अमेरिका ने अपने उस CIA एजेंट पे जो उसके लिए काम कर रहा था भारत में, इंदिरा गांधी कैबिनेट के अंदर, और उसके बाद आगे जाके चलते हुए समय में लगातार जो यहाँ पे CIA के लिए काम कर रहा था, उसके ऊपर अमेरिका ने बहुत सारे आरोप इस तरह के लगाए कि ये इस बात की खबर पहले क्यों नहीं दी गई, और इसके बाद इससे वो काफ़ी नाराज़ भी हो गया था जो CIA था और जो यूएस था। ऐसा बताते हैं कि अमेरिका को अगर ये बात पता चल जाती कि भारत परमाणु परीक्षण करने वाला है, न्यूक्लियर टेस्ट करने वाला है, तो इंटरनेशनल प्रेशर बनाकर वो ये टेस्ट को टाल सकता था, अमेरिका इस टेस्ट को टाल सकता था, हो सकता था ये टेस्ट कभी होता ही नहीं। लेकिन यहाँ से अब यूएस को और CIA को ये समझ आ गया था कि अब गवर्नमेंट एजेंसीज के अंदर, मशीनरी के अंदर उसे अपने CIA एजेंट बनाने पड़ेंगे। और बताते हैं कि यहीं से यूएस ने, CIA ने अपने एजेंट्स भारत के अंदर बनाना डिपार्टमेंट्स के अंदर शुरू किया। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप upsc, सीएसई की तैयारी करें, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और इस एग्जाम को क्रैक करना आपका लक्ष्य है, आप चाहते हैं कि आप आईएएस बने, तो यहाँ पे भारत का best education platform, best affordable education platform study IQ आपके लेकर आया एक programme P2I, prelims to interview इस प्रोग्राम का नाम है। और यहाँ पर आपको दो बैचेज मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको पहली बात तो सबसे अच्छी खासियत जो है इस बैच की, इस प्रोग्राम की, वो ये है कि यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। साथ ही आपको यहाँ पे दो बैच मिल जाते हैं, मॉर्निंग और इवनिंग बैच। अपनी सहूलियत के हिसाब से आप यहाँ पे इसमें से एक बैच चूज़ कर सकते हैं। और जब आप ये करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे जो कोड दिख रहा है वीजे लाइव, इस कोड को लगाते ही जो पैंसठ हज़ार का कोर्स है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड का जो कोर्स है, वो आपको twenty nine thousand nine hundred ninety nine में मिल जाता है। आपको यहाँ पे एक बहुत बड़ा डिस्काउंट तो इस पर मिलेगा ही, साथ ही आप अपना एक बहुत बड़ा स्टेप लेंगे इस एग्ज़ाम की तैयारी में और UPSC की इस तैयारी को, अपने सीएसई की, उसको मजबूत करने में। तो जल्दी से जल्दी एक कोड यहाँ पे लगाइए और अपनी तैयारी को मजबूत करिए। धन्यवाद। तो आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड की तरफ। CIA अब यहाँ पे चाहता था 98 पोखरण न्यूक्लियर टेस्ट के बाद कि अब वो डिपार्टमेंट्स में, एजेंसीज में अपने CIA के एजेंट्स को रखेगा यहाँ पे भारत के अंदर। तो इसी के चलते अब एक ऑफिसर था आर्मी का, इंडियन आर्मी का, पहले इंडियन आर्मी में काम किया, नाम था रविंद्र सिंह।
ये जो रविंद्र सिंह था, ये पहले इंडियन आर्मी में था, वहाँ पे काम कर रहा था, वहाँ पे मेजर की रैंक तक पहुँच गया। लेकिन इसके बाद इसने अपने बहुत से इंटरनल सोर्सेज लगाते हुए इनिशियल कनेक्शंस के चलते पॉलिटिशियंस के साथ, बड़े-बड़े ब्यूरोक्रेट्स के साथ, इसने ऐसे कनेक्शंस लगाए और इसकी ये जो पूरी रिक्रूटमेंट हुई थी बाद में आर एन डब्ल्यू में, इसके, इसके ऊपर अगर चाहें तो इस पर एक खुद का एक बहुत बड़ा एपिसोड बन सकता है, लेकिन उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। कॉन्टेक्स्ट यही है कि इसने बहुत सारे अपने ऐसे कनेक्शंस बड़े-बड़े लगाए पॉलिटिशियंस और ब्यूरोक्रेट्स के साथ में कि इसका ये जो इसकी भर्ती है वो आर्मी के बाद में इसकी raw में शामिल ये हो जाता है, आर एन डब्ल्यू में, भारत की खुफिया एजेंसी में। अब यहाँ पे raw में शामिल हुआ और इसी के साथ में जो raw के अधिकारी थे उस समय, जो अफसर थे, वो ये बिल्कुल चाहते नहीं थे क्योंकि कि ये raw में आए, क्योंकि इसके जो वर्क रिकॉर्ड्स को देखा गया था पहले के, जो इसकी बैकग्राउंड हिस्ट्री थी, इसका बैकग्राउंड वर्क रिकॉर्ड था, वो काफ़ी कुछ ऐसा कुछ खास था नहीं। इंडियन आर्मी में भी इसने कुछ ऐसा खास कुछ काम किया नहीं था। वहाँ से फिर ये हटके आर एन डब्ल्यू में आ गया अपने सोर्सेज के चलते, कनेक्शन के चलते। तो अब यहाँ पे raw के ऑफिसर ये चाहते थे कि इसको भारत में ना रखा जाए, इसको भारत से बाहर ही भेजा जाए। इसी के चलते अर्ली नाइन्टीज़ में, नब्बे के दशक के कुछ शुरुआती सालों में, रविंद्र सिंह को भारत, भारत से भेज दिया जाता है सीरिया, और सीरिया के डमास्कस में जो इंडियन एम्बेसी है वहाँ पर इसे भेज दिया गया। इसके बाद ये हॉलैंड भेजा जाता है, वहाँ से हॉलैंड में जो इंडियन एम्बेसी है वहाँ पे काउंसलर के पद पे इसको भेजा गया। तो बताया जाता है कि जब ये इन दोनों जगह पोस्टिंग पर था भारत की आर एन डब्ल्यू की तरफ से, CIA ने, अमेरिका की CIA ने तब इसको यहाँ पे निशाना बनाया, इन दोनों जगह में से किसी एक में। बताया यह जाता है कि रविंद्र सिंह के ऊपर एक उसके लाइफस्टाइल को, उसके तौर तरीकों को देखते हुए एक हनी ट्रैप बनाया गया जिसमें उसको फंसाया। एक लड़की CIA की जो एजेंट थी उसके साथ इसके संबंध बनते हैं, उसके बाद में एक हनी ट्रैप बनाया जाता है और इसको फिर ब्लैकमेल करके ऐसा बताया जाता है कि इसको ब्लैकमेल किया गया और फिर वहाँ से ये CIA के लिए काम करना इसने शुरू किया। अब CIA के लिए जब ये काम करना शुरू कर देता है हनी ट्रैप में फंसने के बाद, तो यहाँ से रविंद्र सिंह जब भारत आया अपनी इन पोस्टिंग्स के बाद, तो यहाँ पे भी उसने लगातार ये काम जारी रखा, जो CIA थी उसके लिए काम करना, भारत से खुफिया इन्फॉर्मेशन भेजना जारी रखा, भारत की खुफिया इन्फॉर्मेशन जो उसको मिलती थी वो भेजना जारी रखा। बताते हैं कि इस समय इसकी एक CIA की हैंडलर भी हुआ करती थी जिसने इसको पूरी टेक्निकल नॉलेज दी, टेक्निकल चीज़ों के बारे में बताया कि किस तरह से तुम्हें फाइल्स भारत से अमेरिका भेजनी है CIA के पास, क्योंकि टेक्निकली बताते हैं कि बहुत ज़्यादा वीक था ये। तो अब यहाँ पे ये सब चीज़ें इसको सिखाई जाती हैं, ये लगातार ये अपना काम शुरू करता है यहाँ से।
और ये जो पूरा काम था, जैसे ये फाइल भेजता था, इसके लिए बताया जाता है कि ये वेबकैम का यूज़ करता था। ये जो फाइल्स होती थी हमारे भारत की, जो खुफिया जानकारियाँ होती थी, किसी भी अलग अलग देश से हमारे पास जो इंटेल आ रही है, ये raw के दफ्तर में वहाँ पे इसकी फ़ोटोकॉपी कर लेता था उन डॉक्यूमेंट्स की, सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स की, वहाँ से उन्हें घर पे लाता था और घर पे अपने वेबकैम के ज़रिए अपने पर्सनल लैपटॉप से एफटीपी जो होता है, जो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है, उसके ज़रिए ये इन सारी फाइल्स को बाहर भेजता था। इस तरह से CIA को भारत की सारी खुफिया इन्फॉर्मेशन मिलती रहती थी। कई बार इसको raw के दफ्तर में भी, दिल्ली में, कई बार ऐसे देखा गया कि ये कमरा बंद करके अंदर डॉक्यूमेंट्स को फोटोकॉपी कर रहा था उनकी। लोगों ने इस तरह की भी इसके साथ चीज़ें देखी। इसके बाद इसने एक और काम शुरू किया। इसने जो अलग अलग हमारे raw के दूसरे डिपार्टमेंट्स में जो जूनियर ऑपरेशन ऑफिसर्स होते हैं, जो जूनियर ऑपरेशन डेस्क पर ऑफिसर्स तैनात होते हैं, उनके साथ में बातचीत करना शुरू किया। उनको उसके बाद में उनसे इन्फॉर्मेशन निकालना शुरू किया। और इसका एक तरीका होता था कि ये उन ऑफिसर्स को अपने घर पर, कभी किसी होटल में, कभी कहीं पर दावत पर बुलाता था, पार्टीज़ देता था। और पार्टी में जब वो लोग नशे की हालत में हो जाते थे तो उनसे फिर अलग अलग इन्फॉर्मेशन निकालता था अलग अलग बातें पूछता था जो सीक्रेट होती थी। raw में ये हायरार्की है, इस तरह से एक गाइडलाइन है कि आपको किसी भी डिपार्टमेंट के जो मैटर्स हैं उसमें दखल नहीं देना है। अगर आप नॉर्मल एक ऑफिसर हैं, एक एम्प्लॉय हैं, तो आपको इन्फॉर्मेशन को शेयर नहीं करना है जो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन है एक दूसरे के साथ में भी, जब तक कहा ना जाए तब तक। तो लेकिन यहाँ पे ये इन लोगों को, ऑफिसर्स को दारू पिला के, वो शराब पिला के नशे की हालत में उनसे इस तरह इन्फॉर्मेशन मांगता था। अब इसी के बीच में कुछ जूनियर ऑफिसर ऐसे थे ऑपरेशन डेस्क पर जिन्होंने इसकी शिकायत सीनियर ऑफिसर्स से कर दी उस समय के raw के। अब जब ये शिकायत की जाती है तो इसके ऊपर शक बढ़ना भी शुरू होता है। इसके बाद इसको थोड़ा मॉनिटर किया जाता है तो ये देखा गया कि हर दो महीने में ये अमेरिका भी जाता था, इसका जाना आना अमेरिका बना रहता था, ये नेपाल भी जाता था। बताते हैं इसका जो एक हैंडलर था वो नेपाल में बैठता था। तो ये नेपाल भी इसका जाना आना बना रहा, अमेरिका जाना आना बना रहा। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए रविंद्र सिंह को निगरानी में रखना शुरू किया जाता है। आर ए डब्ल्यू ने अब इसको निगरानी में रखना शुरू किया और इसका काम दिया जाता है जो raw की counter intelligence and security division है, सी I S, उसे। अब यहाँ पे सी I S जो थी उसने निगरानी में इसको, रविंद्र सिंह को रखना शुरू किया और इसके बाद में जो चीज़ें पता चली वो आप भी सुनकर हैरान रह सकते हैं। तो अब जब सी I S ने इसके ऊपर निगरानी रखना शुरू की रविंद्र सिंह के ऊपर, तो ये बात है 2004 की। करीबन 2004 में शुरुआती जो महीने थे, जो जनवरी और फरवरी का महीना था, इसकी ये बात है। raw के दफ्तर के बाहर घर जाने वालों की लाइन लगी थी, दफ्तर का समय ख़त्म हो चुका था, घर जाने वालों की लाइन लगी हुई थी। और इस बार ये पहली बार ऐसा हो रहा था कि जब raw के ऑफिसर्स के, raw के जो स्टाफ है, उनके बैग्स की चेकिंग हो रही थी, उनकी तलाशी ली जा रही थी। ये raw के इतिहास में पहली बार हो रहा था कि जो लोग बाहर निकल रहे हैं, जो खुद raw के स्टाफ हैं, उनकी तलाशी ली जा रही है। अब यहाँ पे ये जब तलाशी ली गई तो बताया जाता है कि उस दिन रविंद्र सिंह के ये जो ऑफिसर था, ये उस समय बाकायदा भारत के अंदर जो raw है उसमें साउथ ईस्ट एशिया का जॉइंट सेक्रेटरी बन चुका था। तो इसने लगातार ये इसको बताते हैं ऐसा कि उस दिन जब ये तलाशी हो रही थी तो इसके ड्राइवर ने इसको इन्फॉर्म कर दिया था, जिसके बाद इसका जब तलाशी हुई तो इसके बैग में से कुछ निकला नहीं। लेकिन ये एक बहुत ही ऐसा चीज़ था जो raw में पहली बार हो रहा था, ऐसा पहले कभी हुआ नहीं था, उनके जो raw के स्टाफ है उनके ब्रीफ केस और बैग्स की तलाशी होना। तो इसके ही अगले हफ्ते raw के जो उस समय के चीफ थे सी डी सहाय, तो सी डी सहाय ने एक वीकली मीटिंग बुलाई और उस वीकली मीटिंग के अंदर उन्होंने जो आला अफसर बैठे, बैठे थे raw के, उनके सामने ये साफ किया कि जो पिछले हफ्ते सिक्योरिटी चेक हुआ इसका कोई ऐसा उद्देश्य नहीं था कि किसी स्पेसिफिक किसी आदमी के ऊपर हम नज़र रख रहे हैं या किसी स्पेसिफिक आदमी को उसमें अटैक किया जा रहा है, उसके खिलाफ नहीं था ये। ये एक जनरल सिक्योरिटी चेक है, raw की जो सिक्योरिटी जो गाइडलाइन है जो पूरा उसको बनी रहे वो, और सिक्योरिटी सही रहे, यहाँ पे सुरक्षा सही रहे। तो ये जो मीटिंग थी इसमें रविंद्र सिंह भी बैठा था, जो उस समय साउथ ईस्ट एशिया, एशिया का जॉइंट सेक्रेटरी हुआ करता था raw में। ये अचानक से उस मीटिंग से उठता है और नाराज़ होते हुए, बड़बड़ाते हुए कि ये सही तरीका नहीं है बड़े ऑफिसर्स के साथ में बातचीत करने का, ये सही तरीका नहीं है उनके साथ में बिहेव करने का, इस तरह से ये जो सिक्योरिटी चेक हुआ है, और ये बड़बड़ाते हुए बाहर चला जाता है। raw के अधिकारी समझ चुके थे कि कुछ तो गड़बड़ है इसके साथ, रविंद्र सिंह के साथ कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ हो रही है, क्योंकि ये जिस तरह से उठ के गया है यहाँ से। अब भारत की खुफिया इंफॉर्मेशन जो थी वो लगातार बाहर पहुँच रही थी, इस तरह की हमारे पास में खबरें भी आ रही थी। तो raw ने अपनी जो काउंटर इंटेलिजेंस यूनिट है उसे रविंद्र सिंह के पीछे लगा दिया। अब ये जो काउंटर इंटेलिजेंस यूनिट है सीआईयू, करीबन चार महीने तक इसने नज़र रखी रविंद्र सिंह पर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, और इन महीनों में, इन चारों महीनों में लगातार रविंद्र सिंह को रंगे हाथ पकड़ने की कोशिश लगातार जारी रही। क्योंकि रंगे हाथ पकड़ना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि ये एक बड़े तबके, इस एक बड़े डेजिग्नेशन का ऑफिसर था और ये सीधा बात सरकार तक जाती, आगे पीएमओ तक जाती, तो हमें विद प्रूफ इसको पकड़ना था। ये किसी से मिल रहा हो या फिर किसी को पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर करते हुए इसको रंगे हाथ पकड़ना, तो ये ज़रूरी था। तो इसलिए इस पर एक गहन निगरानी रखी गई, एक बहुत ही गहन, बहुत ही आप कह सकते हैं कि मतलब ऐसी निगरानी जिससे कोई नॉर्मल आदमी अगर हो तो वो बच ही नहीं सकता।
इसके दफ्तर के अंदर स्पाई कैमरा लगाए गए रविंद्र सिंह के। फोटोकॉपी मशीन जो थी उसमें बग फिट किया गया। बग इस तरह का था फोटोकॉपी मशीन में जो जिससे ये फोटोकॉपी करता था कि जब ये उसमें फोटोकॉपी करता था तो उसके अंदर जो बग था वहाँ पे एक उस फोटोकॉपी की एक कॉपी स्टोर हो जाती थी और दफ्तर बंद होने के बाद रॉ का उस फोटोकॉपी को चेक किया जाता था कि इसने आज क्या निकाला है, क्या फोटोकॉपी किया है। इस तरह का बग इसकी फोटोकॉपी मशीन में फिट किया गया। दफ्तर में इसके कैमरे लगाए गए ऑफिस के अंदर, इसके रूम के अंदर। इसके बाद में इसकी कार में एक बग लगाया गया कि कार के अंदर जब ये जाता आता है तो वहाँ पे क्या किससे बातचीत कर रहा है, अपने ड्राइवर को क्या इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये सुनाई देता रहे, रिकॉर्ड होता रहे। तो ये यहाँ पे लगाया। इसके बाद इसका जो घर था दिल्ली में डिफेंस कॉलोनी में, उसके घर के बाहर 24 घंटे लगातार वॉचर्स को तैनात किया गया। वॉचर्स जो हमारे एजेंट्स होते हैं, जो सी आई ओ के काउंटर, काउंटर intelligence यूनिट के इसके आदमी थे, raw के आदमी थे, वो लोग वहाँ पे लगातार शिफ्ट के अकॉर्डिंग खड़े रहते थे। तो ये 24 घंटे यहाँ पे निगरानी चलती है। इसके बाद इसके घर के बाहर एक परमानेंट सब्जी वाला था जो रोज़ आके सुबह से शाम वहाँ पे खड़ा रहता, रात भर खड़ा रहता था। वो सब्जी वाला जो था वो रॉकी सी आई ओ का ही आदमी था, raw का आदमी था। और साथ ही आसपास के जो कुछ ऐसे काम करने वाले होते हैं, जैसे गाड़ी साफ करने वाला हो गया, फल वाला हो गया, इस तरह के आदमियों को भी वहाँ पे फिट किया गया, वहाँ पे रखा गया, जो सारे के सारे raw के आदमी थे। इससे पता चलता रहा कि इसके घर में कौन आ जा रहा है और ये किससे मिल रहा है। तो ये आप सोच सकते हैं किस तरह की कड़क नज़र रविंद्र सिंह के ऊपर उस समय रखी जा रही थी, और कितना बड़ा टास्क था ये raw के लिए। पहले सर्विलांस में ये जो चीज़ें थी जब ये चलती हैं शुरुआत में, पहले सर्विलांस में raw को कुछ मिला नहीं, क्योंकि जो अफसर थे उनका उद्देश्य ये था कि इसको हमें रंगे हाथ ऐसे पकड़ना है कि ये किसी अंग्रेज से मिल रहा है या किसी ऐसे संदिग्ध व्यक्ति से मिल रहा है, किसी सस्पिशियस आदमी से मिल रहा है जो इन्फॉर्मेशन इसके साथ ये शेयर कर रहा है। लेकिन ऐसा कभी कुछ हुआ नहीं, ये किसी से मिलता ही नहीं था, ये सीधे ऑफिस से दफ्तर, दफ्तर से घर और घर से दफ्तर होता था। अब यहाँ पे जो raw के ऑफिसर थे लगातार यही सब देख रहे थे, उन्हें ये पता नहीं था कि ये एफ टी पी से, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल से, वेबकैम के जरिए फाइल ट्रांसफर कर रहा था। लेकिन जब इसके घर के अंदर कैमराज लगाए गए, कैमरा फिट किए गए, तब raw के अफसर को ये पता चलता है उन लोगों को कि ये जो है ये एफ टी पी के ज़रिए अपने पर्सनल लैपटॉप से जो इसके घर में है उससे फाइल ट्रांसफ़र कर रहा है CIA के पास और ये सारी खुफिया इन्फॉर्मेशन भारत की CIA को दे रहा है। अब इसी बीच रविंद्र सिंह ने, क्योंकि इसकी जो लड़की थी वो अमेरिका में रहती थी, इसने अचानक से इसी दौरान 2004 में जनवरी फरवरी के आसपास इसने अमेरिका जाने की अर्जी मांगी raw के चीफ को, कहा कि मेरी जो बेटी है उसकी मंगनी है तो मुझे वहाँ पे जाना पड़ेगा। लेकिन raw के चीफ ने यहाँ पे इसके इस अर्जी को रिजेक्ट कर दिया, इसको मना कर दिया। अब raw के चीफ ने जब ये अर्जी रिजेक्ट की तो उसके बाद में एक प्लान के चलते रविंद्र सिंह के पास एक खुफिया इंटेल पहुंचाई जाती है, एक खुफिया इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाती है। raw के ऑफिसर्स का ये प्लान था कि इंटेंशनली इसके पास एक इन्फॉर्मेशन पहुंचाओ, ऐसी इन्फॉर्मेशन हो जो बहुत ही खुफिया है, उसके बाद इसका रिएक्शन उस पर देखते हैं। तो इसके पास एक खुफिया इन्फॉर्मेशन raw के मॉनिटरिंग स्टेशन से पहुंचाई जाती है और वो खुफिया इन्फॉर्मेशन ये थी कि इस्लामाबाद में अमेरिका मिशन जो है, इस्लामाबाद में एक अमेरिकन मिशन है, उसे raw के द्वारा जो इंटरसेप्ट किया गया, उसकी पूरी फीड जो थी, जो पूरी उसकी स्टार्टिंग टू एंड फीड थी, वो इसको दी गई। रविंद्र सिंह को जब ये फीड मिलती है कि इस्लामाबाद के अंदर एक अमेरिकन मिशन है और उसको raw ने इंटरसेप्ट कर लिया है, वो उसकी खुफिया जानकारी raw के पास है और उसकी पूरी फीड हमें मिली है, तो इसने इसके बाद में उसी जानकारी को, उसके जैसी और जानकारियाँ मांगने की बहुत ज़्यादा चाह करी। मतलब इसने बहुत ज़्यादा ऐसा किया कि मतलब ये चाहता था कि और ज़्यादा मांग करने लगा है कि इस तरह की इन्फॉर्मेशन इसको और ज़्यादा दी जाए। ये सब देखते हुए जो raw के अफसर थे उन लोगों का जो शक था वो यकीन में बदलने लगा था। अब ये साल 2004 चल रहा था, जनवरी से इसके ऊपर अप्रैल तक करीब चार महीने लगातार निगरानी रखी जा रही थी और ये अब ये पुख्ता हो चुका था एक तरह से कि ये कर रहा है, ये जो खुफिया इन्फॉर्मेशन है वो CIA के साथ शेयर कर रहा है। लेकिन सबूत हमें मिल चुके थे, पर अप्रैल का महीना आता है और अप्रैल में रविंद्र सिंह को ये भनक लग जाती है कि उसके ऊपर कड़ी निगरानी रखी जा रही है और raw उसके ऊपर निगरानी रख रहा है। तो यहाँ से अब करीब दो हफ्ते बीतते हैं, रविंद्र सिंह को ये पता चल चुका था कि उसकी निगरानी की जा रही है, उसके ऊपर नज़र रखी जा रही है। अब तारीख आती है फर्स्ट मई 2004। फर्स्ट मई को जो raw के वॉचर्स जो खड़े हुए थे, raw के अफसर जो एजेंट्स सीआईओ के, इसके घर के बाहर, उन्होंने इसकी जो पत्नी थी परमिंदर कौर, उसे घर से बाहर आते देखा। उसके बाद में वो बाहर गई कुछ समय के लिए, उसके बाद वहाँ से जब वापस आती है तो उसके साथ में एक उनका फैमिली फ्रेंड था, वो घर में आता है। शाम के समय ये अंदर आया, उसके बाद रात में खाना खाने के बाद में ये जो फैमिली फ्रेंड था वो बाहर चला गया, वो उसे उस घर से उन्हें निकलता हुआ दिखा था। रात हो गई, उसके बाद में ये जो रविंद्र सिंह था और परमिंदर कौर थी वो उस घर के अंदर ही थे। ये raw के ऑफिसर्स को ऐसा पता था जो raw के वॉचर्स खड़े थे बाहर। लेकिन अगले ही दिन इन्होंने ये देखा कि घर से ना रविंद्र सिंह बाहर निकला है, ना उसकी वाइफ बाहर निकली है, कोई हरकत नहीं हो रही, कुछ भी नहीं हो रहा है, ना कोई आना जाना किसी का है घर में। तो जब ये चीज़ें सामने आई तो इन जो लोग थे जो raw के, इन्होंने उस घर में जाने का फैसला किया। अब ये जब घर में गए तो वहाँ पे घर में इन्होंने बताया जो सर्वेंट था वहाँ पे कि किसी ज़रूरी काम से आए, बताना है सर को कुछ, जो अंदर रविंद्र सर हैं उनको कुछ बताना है। तो ये जो नौकर था उसने बताया कि ये दोनों तो निकल ही गए, ये सुबह ही निकल गए और ये पंजाब में गए अपने एक रिलेटिव के यहाँ शादी में।
अब जब यहाँ से ये जानकारी निकलती है, ये raw के दफ्तर में बताई जाती है, खुफिया इंफॉर्मेशन जब निकाली गई तो ये पता चलता है कि रविंद्र सिंह का जो CIA हैंडलर था डेविड बसाला, जो नेपाल में नेपाल एम्बेसी में काम करता था, जो वहाँ पे नेपाल एम्बेसी में आ, अमेरिका का एजेंट था CIA का, तो डेविड बसाला ने इसको पूरा वहाँ से निकाला था। और ये प्लान इस तरह से था कि इसने फर्स्ट मई 2004 को ये अपना जो फैमिली फ्रेंड था, जो इसका एक रिलेटिव था, उसकी कार में इसको नेपाल बॉर्डर तक इन दोनों को छोड़ा गया है, रविंद्र सिंह को और उसकी वाइफ को, परमिंदर कौर को नेपाल बॉर्डर पे छोड़ा गया। और वहाँ से ये लोग नेपालगंज पहुँचे हैं, नेपाल के अंदर। ये नेपालगंज पहुँचते हैं, वहाँ पे डेविड बसाला इन्हें मिलता है और वहाँ स्नेहा होटल के अंदर इन्हें रुकवाया जाता है। इसके बाद छः दिन बाद सात तारीख को, सात मई को काठमांडू ये दोनों पहुँचते हैं। डेविड बसाला ने यहाँ पे इनके पासपोर्ट्स बनवाए, इनके पुराने जो ओरिजिनल आइडेंटिटी आइडेंटिटी थी, पासपोर्ट थे, उनको डिस्ट्रॉय किया, नए पासपोर्ट बनाए जाते हैं। और ये नए पासपोर्ट थे राज राजपाल शर्मा नाम से रविंद्र सिंह का और दीपा शर्मा नाम से परमिंदर कौर का। ये दोनों पासपोर्ट बनाए जाते हैं और यही दिन था जब इन्हें अमेरिका भगा दिया गया। ये दोनों काठमांडू से अमेरिका भाग जाते हैं। अब ये यहाँ से भाग चुका था, लेकिन यहाँ पे जो डेविड वसाला था CIA का एजेंट, उसने एक गलती ये कर दी थी कि उसने जो होटल का बिलिंग थी और जो पासपोर्ट कराया हुआ था, ये दोनों उसने जो फ्लाइट टिकट्स थे, इन दोनों का जो बिलिंग थी वो इसके खुद के एड्रेस की थी, जो इसका यूएस एम्बेसी का एड्रेस था नेपाल के अंदर। अब जब यहाँ से ये चीज़ सामने आती है, raw ने बाद में इस पर अपना छानबीन की, तो बहुत ही ईजी था ये पता करना कि किस तरह से CIA इसमें इन्वॉल्व है। लेकिन अब जब raw के चीफ ने यहाँ पे भारत के अंदर जो CIA का स्टेशन हेड होता है, जो स्टेशन चीफ था, उसे समन किया, उसे बुलाया, उनसे उस पर प्रेशर बनाया, तो अमेरिका ने, CIA ने इससे पूरा अपना पल्ला झाड़ लिया। उसने कहा कि नहीं, हमारा इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, हम किसी भी, हमारा कोई CIA एजेंट इसमें भारत में काम नहीं कर रहा है। raw ने एविडेंसेस भी दिखाए, तमाम सारी चीज़ें दिखाई, लेकिन फॉरेंसिक एग्जामिनेशन इसके बाद में जो हुई, जिसमें ये बताया गया कि रविंद्र सिंह ने करीबन बीस हज़ार ऐसी फाइल्स थी, भारत की खुफिया जानकारियाँ थी, जो कि उसने CIA को दी थी। तो ये सब चीज़ें इसमें raw ने एविडेंसेस वगैरह दिखाए, तमाम सारी चीज़ें दिखाई, लेकिन CIA ने इससे साफ अपना डिनाई कर दिया इन एलिगेशन से। उसने इन आरोपों से साफ कह दिया कि नहीं, हमारा इसमें कोई रोल नहीं है। बताते हैं कि उस समय के जो एनएसए थे भारत के, national security adviser Brijesh Mishra, तो ब्रजेश मिश्रा को raw के ऑफिसर्स ने पहले ये बताया था कि एक रविंद्र सिंह नाम का जो जॉइंट सेक्रेटरी है इस समय आर ए डब्ल्यू में, साउथ ईस्ट एशिया का, वो इस तरह से CIA को खुफिया इन्फॉर्मेशन भेज रहा है और इसको अरेस्ट कर लेना चाहिए। तो इसकी अरेस्ट करने की मंजूरी, इसकी परमिशन मांगी थी एनएसए से, ब्रजेश मिश्रा से, लेकिन उस समय ऐसा बताते हैं कि उन्होंने अनुमति देने से उस समय टाल दिया था इस बात को।
क्योंकि बताया जाता है कि उस समय भारत में जो चुनाव आने वाले थे, चुनाव का माहौल था, उस समय अगर ये बात पता चल जाती कि भारत के अंदर, raw के अंदर एक CIA एजेंट काम कर रहा था इतने समय से, तो सरकार के ऊपर बहुत सारे सवाल उठ सकते थे और इसके साथ में चुनाव के हालात भी बिगड़ सकते थे। तो ये सब चीज़ें हुई। अगले ही महीने ये जो जून आता है, 5 जून 2004 की बात है, राष्ट्रपति ने, राष्ट्रपति को जब ये बात पता चली और जब ये बताई गई पीएमओ में भी, अंदर पूरी ये खबरें चल रही थी ऑफिसर्स के अंदर, पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेट्स के बीच में ये सब बातें हो रही थी। तो अगले ही महीने 5 जून को जब राष्ट्रपति को ये बात पता चली, राष्ट्रपति ने अपना जो राष्ट्रहित के लिए एक आ, जो उनका ओहदा होता है, जो डिसीजन मेकर होते हैं एक तरह से, तो राष्ट्रहित, राष्ट्रहित को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे राष्ट्रपति ने इसको, रविंद्र सिंह को अब उसकी नौकरी से बर्खास्त कर दिया, नौकरी से निकाल दिया। वहाँ जब ये अमेरिका पहुँच चुका था रविंद्र सिंह, तो CIA ने भी इसके बाद में इसको, क्योंकि यहाँ पे भारत पे उसके ऊपर एलिगेशन लगे चुके थे CIA के ऊपर, raw ने प्रेशर बनाना शुरू कर ही दिया था। तो अमेरिका में जाते इसके पहुँचते ही CIA ने भी रविंद्र सिंह को पूरी तरह से एक तरह साइडलाइन कर दिया, बताते हैं, मतलब उसको पूरी तरह से दरकिनार कर दिया था। अपना जो समय था उसका वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, वो बहुत ख़राब समय से निकला इसके बाद में। और साथ ही बताते हैं कि उसको एक ये भी बर्डन था कि उसने अपने ही देश के साथ में गद्दारी भी की है, और इसी के चलते उसने करीबन 12 साल अकेले निकाले, मतलब 12 साल वो अकेले जो न्यूयॉर्क में मैरीलैंड है, मैरीलैंड में रहते हुए अलग से उसने अकेले रहता था, वहाँ पे किसी से ज़्यादा मिलता जुलता नहीं था, और 12 साल उसने इस तरह से अकेलेपन में गुजारे हैं। 12 साल बाद 2016 में भारत में एक डिप्लोमेटिक बैग में एक कोडेड मैसेज आता है, करीबन 12 साल बाद इस पूरी कहानी के। वॉशिंगटन से एक डिकोडेड मैसेज, एक कोडेड मैसेज आया डिप्लोमेटिक बैग के अंदर भारत के raw के दफ्तर में, और यहाँ पे ये इसमें लिखा हुआ था, कोडेड जो मैसेज था उसमें कि Ravindra Singh is dead, Ravindra Singh मर चुका है। बाद में पता जब किया गया तो ये सामने आती है बात कि इसकी मौत जो थी वो मैरीलैंड में ही, जहाँ पे ये रहता था, एक सड़क दुर्घटना में हो चुकी थी। ये 2016 में सड़क दुर्घटना में मारा गया, मर गया। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जाती है। इस केस के बारे में पूरा ये जो केस था रविंद्र सिंह का, एक देशद्रोही का, कि raw के अंदर एक इस तरह से CIA एजेंट काम कर रहा था, इस केस के बारे में बहुत समय तक आम जनता को तो खैर पता ही नहीं था, बहुत से बड़े-बड़े ऑफिसर्स को भी नहीं पता था, देश के मंत्रियों को, नेताओं को भी नहीं पता था। लेकिन बाद में इसके बाद ये केस उजागर किया गया और अब तो ये केस आप अगर पढ़ेंगे तो कई सारी ऐसी बुक्स हैं raw के फॉर्मर ऑफिसर्स के द्वारा लिखी हुई, जिनमें केस आपको मिल जाएगा। आर के यादव की बुक में ये केस है, यतीश यादव की बुक में ये केस है नॉवल में।
और इस तरह से ये जो अरुण भूषण है उनकी बुक में ये केस है। तो ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा, लेकिन ये इस तरह का एक केस था जो भारत में raw के इतिहास में पहली बार हुआ था। तो ये थी कहानी raw के उस देशद्रोही ऑफिसर की जिसको आर ए डब्ल्यू के अंदर देश की खुफिया एजेंसी इतनी बड़ी, उसके अंदर जॉइंट सेक्रेटरी का पद मिला था साउथ ईस्ट एशिया डेस्क का। लेकिन इतना बड़ा पद मिलने के बाद भी वो भी ऐसे एजेंसी में जहाँ पे जिसमें जाने के लोग सपने देखते हैं, क्योंकि किसी को पता ही नहीं है कि वहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा, वहाँ पे कैसे लिया जाता है। खुफिया विभाग है भारत का, खुफिया एजेंसी है, काम करती है अपना, तो वहाँ पे उसका वो था और वो भी इस पद पे था इतने बड़े, उसके बावजूद अपने डिपार्टमेंट से, अपनी एजेंसी से, अपने देश से गद्दारी की, CIA को सारा का सारा मटेरियल भेजा, खुफिया इन्फॉर्मेशन भारत की जो भी थी, इंटेल्स होते थे वो सब भेजता रहा। ये सब कोई तभी करेगा जब उसको अथा पैसा, मोह माया, लोभ, लालच बहुत ज़्यादा हो। और ये जिस तरह से इसने काम किया है अपने लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए या पैसा खूब कमाने के लिए लालच में, तो ये वही इंसान करेगा अपने देश से गद्दारी जिसके अंदर ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हो चुकी हों, जिसका सीमा जिनकी पार हो चुकी हो। तो जब भी कोई काम करिए, अपने काम के प्रति हमेशा ईमानदार रहिए, जितना भी कमाइए, जो भी कमाइए, ढंग से अच्छे से कमाइए, ईमानदारी से कमाइए। किसी चीज़ की चोरी करना आपको, आपके लिए भी बुरा है, आपके काम के लिए भी बुरा है। किसी से गद्दारी करना और साथ ही देश से गद्दारी तो खैर बहुत बड़ा मैटर हो जाता है ये तो। अपने देश के प्रति हमेशा ईमानदार रहिए, अपने काम के प्रति ईमानदार रहिए। ये थी कहानी देशद्रोही रविंद्र सिंह की। आगे आपके लिए और भी ऐसे टॉपिक्स हम लेकर आते रहेंगे। अपने टॉपिक्स आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।